हेलो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तभी आप लाइक और कमेंट कीजिए। तो मैं आज बना रही हूँ चटपटा भिंडी और इसे बनाने में मैं बहुत ही कम तेल का प्रयोग कर रही हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कैसे मैं बनाती हूँ। मैं यहाँ पर ले रही हूँ भिंडी, गोल मिर्च का पाउडर, चाट मसाला, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, सरसों का तेल, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, बेसन और नमक। तो सबसे पहले हम भिंडी को अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिए हैं और इसे इस तरीके से काट लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, दो बड़े चम्मच बेसन, एक छोटी चम्मच सरसों का तेल। इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए इस तरीके से और इसे ढककर 20 मिनट के लिए रख दीजिए। 20 मिनट बाद आप एक कढ़ाई को गर्म कीजिए और इसमें डाल दीजिए डेढ़ चम्मच तेल। अब इसमें डाल दीजिए भिंडी। हम यहाँ पर पानी नहीं डाल रहे हैं, अगर पानी डालेंगे तो ये पूरा लस्सा जैसा हो जाएगा, इसलिए हम इसमें पानी नहीं डालकर लो फ्लेम पर शुरू से लास्ट तक पकाएंगे। तो आप लो फ्लेम पर इसे शुरू से लास्ट तक पकाइए, इस तरीके से इसे मिलाइए और इसे ढककर पकाइए। बीच-बीच में इसका ढक्कन निकालेंगे और इस तरीके से इसे उलट-पुलट करके पकाएंगे। जब ये 50% पक जाए तभी आप इसमें डाल दीजिए गोल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला और चाट मसाला। फिर आप इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। बहुत ही आसान है इसे बनाना, एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इसे मिलाकर फिर से इसे ढक दीजिए और दो मिनट के लिए पकाइए। तो मैं आपको फिर से बोल दूं, मैं इसे पकाई हूँ लो फ्लेम पर शुरू से लास्ट तक, तो भिंडी तैयार है।